राजिस्थान में अगला सियम कौन होगा ये सवाल प्रदेश के लिए अभी तक पहेली बना हुआ है इस बीच विजेपी ने विधायक दल की बैठक के लिए केंद्री परिवेशों की नियुक्ति कर दी इसे में कयास ये है कि विधायक दल की बैठक के बाद जल्दी राजिस्थान सियम के लिए नाम तैह हो जाएगा उधर पियम मोदी ने अपने भाशन में ही एक बड़ा संगेत दिया इसमें कहा कि मुख मंत्री तो राजिस्थान के चेहरों में ही शामिल होगा इस बीच केंद्री रेल मंत्री अश्वनी वैशनों का नाम सबसे तेज इस रेस में अब आगे दिख रहा है हाला कि इस रेस में केंद्री मंत्री गजेन सिंग शेखावत, ओम बिल्डा, किरोडी लाल मीना, राजवर्दंग सिंग राठार और दिया कुमारी का नाम भी शामिल है लेकिन सियासत में वैशनों के नाम को लेकर सरगर्मिया बढ़ चुकी है राजिस्थान में मुख मंत्री की रेस को लेकर केंद्री मंत्री गजेन सिंग शेखावत को भी मजबूत दावेदार माना जा रहा है गजेन सिंग शेखावत जोधपुर से सांसद हैं उन्होंने 2019 में लोकसभाचनौ में पूर मुख मंत्री अशोग गहलोत के बेटे वैवाव गहलोत को हराया था शेखावत का नाम संजीवनी क्रेडिट को आपरेटिव घोटाले से जुड़ा है इसको लेकर गहलोत ने उन्हें जम कर घेरा इसके अलावा गजेन सिंग ऐसे निता है जिन्होंने पूरे पास साल तक गहलोत सरकार को डड़ा कर रखत्या उनका मुकाबला भे किया ऐसे इस्तिती में सियम पोस्क लिए गजेन सिंग सिखावत को भी यहाँ पर मजबूत द्याविदार माना चा रहा है राजिस्थान में नए मुख मंतरी को लेकर सियासत और राज की नजरे बेसबरी से इंतजार कर रही है तर बिजेपी ने राजिस्थान में नए मुख मंतरी के चैन करने को लेकर तीन केंद्री परिवेक्षकों को नियुक्त किया इसमें केंदरी, रक्षा मंतरी, राजनास्तिंग, विनित पावडे और सरोच पान्डे ये तीनों परवेक्षक जैपुराएंगे जहां पर विधायक दल की बैठक होगी बैठक में विधायकों और नेताओं से बाचीत करने के बाद ही मुख मंतरी के नाम की सिफारिस पार्टी हाई कमांद तक पहुचाएगा कहा जा रहा है कि परवेक्षकों की रिपोर्ट के बाद ही बेजेपी नेतरत अगले सीम का नाम तै करेगी राजनीती में body language का भी काफी महत होता है जिस तरह से वसुंधरा राजे की नड़ा संग गुरवार की रात को करीब 70 मिनट तक मुलाकात होई इसमें मुख मुद्दा सीम पोस्ट का ही था ऐसा माना जा रहा है कि वसुंधरा को मना लिया गया है यानि अगर मुख मंतरी के पत पर कोई नया नाम सामने आ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी जिस तरह से बीजेपी के अध्यक्षण मुलाकात के बाद वसुंधरा वहाँ से बाहर है उन्होंने वहाँ चर्चा यही कि वो भी सीम रेस से बाहर हो चुकी हलाकि यह फाइनल तभी होगा जब सूबे में नय सीम का नाम का एलान हो जाएगा इसके लावा भी राजिस्तान के मुक मंतरी पत की रेस में दिया कुमारी डाजवर्दंग सिंग राठाओर के अलावा सीपी जोसी ओम माथुर अर कि इन सब क्रामों के बीच में अब असुनी वैस्नो जो की रेल मंतरी है उनका नाम सबसे उपर बताया जा रहा है ये भी बताया जा रहा कि उनकी साप छवी और रेलवे मिनिस्टिर रहते उन्होंने जिस तरह से अपना काम किया उसका उनको रिजल्ट आगे मिल सकता है और राजिस्थान को नए सीम की तौर पर असुनी वैस्नो वहाँ पर दिये जा सकते है अलकि किरोडिलाल मीरा के नाम पर भी चर्चा हो रही थी लेकिन अब जब सबसे लेटेस जो जानकारी वह असुनी वैस्नो को लेकर है असुनी वैस्नो राजिस्थान के सीम हो सकते है फिल या फिर बिजेपी का कोई नया चहरा राजिस्थान की स्यासत पे वहाँ की गर्दी पर बैठेगा